ओके अब जो कैबनेट मिशन प्लान बना उसी की वज़ा से कनस्टुचुएंट एसम्बली बनी जिसका काम था कनस्टुचुशन बनाना लेकिन कब ये बनी कनस्टुचुएंट एसम्बली नॉमबर नाइंटीन फोटी सिक्स को याद रखना के गांधी और जिन्ना इस इस से गांधी जिन्ना अपनी चैस से उन्होंने बोला नई भाई हम कनस्टुचुएंट एसम्बली के मेंबर नहीं रहेंगे और आपको मैं बताओ यहाँ पे कैबनेट मिशन प्लान के हिसाब से कैसे बना कनस्टुचुशन सिंगल ट्रानस्परेबल वोट क्या होता है ये हम सीखेंगे यहाँ पे लेकिन एक अच्छी बात सिंपल सी बात कहूंगा मैं पहले आप सब को पता है कि 26 जनवरी 1950 को इंडियन कनस्टुचुशन एन फोर्स एन फोर्स हुआ ठीक है आपको मैं सवाल पूछना चाहूंगा कि इस कनस्टुचुशन के बनने से पहले कौन सा कनस्टुचुशन चल रहा था इंडिया में कौन सा कनस्टुचुशन फोर्स में था याद रखना इससे पहले गौर्मेंट आफ इंडिया एक्ट 1935 कनस्टुचुशन की तरह काम कर रहा था इतना ही नहीं 1947 का इंडिया इंडिपेंडेंस एक्ट वो भी कनस्टुचुशन की तरह काम कर रहा था, तभी तो, तभी तो, Indian Constitution जब बना उसका last article, last article कौन सा था, पहले जब Constitution बना Indian Constitution, article 395, पहले इतनी आटिकल थे ना, 395 articles, अब तो बहुत है, 395th article क्या कहता है, कभी देख लेना, वो बोलता है कि, Government of India Act 1935, repeal, Indian Independence Act 1947, 147 repeal, अब वो कनस्टुचूशन की तरह काम नहीं करेंगे, अब अगर कोई India के लिए कनस्टुचूशन है, वो यह है, 26 जनवरी को जो एनफोर्स हुआ रिपब्लिक डे पे, जो के बनाया कनस्टुचूँट एसंबली ने, कैसे बनाया, कैसे बनी कनस्टुचूशन एसंबली सीखेंगे, देखो, टाइम टू टाइम जो ब्रिटिशर्स कानून लगा रहे थे ना इंडिया पे, वो उस ताइम के लिए कनस्टुचूशन होता था, रेगुलेटिंग एक्ट लगाया, कनस्टुचूशन बना वो उस ताइम के लिए, जब तक पिठिस इंडिया अक्ट आया, पिठिस इंडिया अक्ट के बाद, जब तक दूसरे अक्ट आया, चार्टर अक्ट तब तक पिठिस इंडिया अक्ट कनस्टूशन था, Charter Act Constitution की तरह बहेव कर रहा था जब तक उसके बाद गौर्मेंट अपिंटे एक्टर साए उसके बाद जब तक बाकी एक्टर साए Council Actors तब तक वो एक्ट काम कर रहा था मकसद की बात है वो एक्ट बहेव कर रहा था as Constitution from time to time अब समझना है यह आपको की कानस्टिचूएंट असेंबली कैसे बनी और किसीने सवाल भी बूछा था सर डोमीनियन इंडिया कब बना देखो भाई मैंने बोला भी कि आपके आजादी के दिन पे 15 अगस्त 1947 पे इंडिया इंडिपेंडेंट्स नी बना अच्छी तरह इंडिपेंट्स बना इंडिपेंडेंट्स बना ढग बना छिसको बोलते हैं ढुमीनियन हाँ, जब बना सिर्टथ जन वरी नीपेंट्स इंफुर्स्वाक कनस्थूंट्शूश्श्न extends works सिर्क्षणदेज इंडिया को अबनेट मिशिन प्लान के हिसाब से कैसे कनस्टिचुमेट एसम्बली बनाई गई? याद रखना. सबसे पहले, one to a million rule लाया गया, मतलब सल, मतलब कि अगर कोई प्रवेंस है, मान लिजे ये मदरास लिका है न, मदरास प्रवेंस है, और इसमें 10 million लोग रहते हैं, population, 10 million है, त अगर UP में 5 million लोग है तो 5 member आएंगे कनस्टुमेट एसम्बली के लिए, one to a million rule समझ में आ गया आपको, इसलिए 389 member cabinet mission plan ने दिये one to a million rule को दिमाग में रखके, एक million से एक बंदा कनस्टुमेट एसम्बली में आएगा, और आपको मेरा और एक सवाल, क्या इन members ने जो की कनस institution बनाया, आप बोलोगे हाँ, लेकिन ना, आरे इन मैंसे आदे member Pakistan चले गए, और कितने member फिर रहे Indian कनस्टुमेट एसम्बली आपकिस्तान, कितने member हैं जो चले गए पाकिस्तान, इस कनस्टुमेट एसम्बली के members थे वो, वो बने भी इसके members, और फिर यहां से वो चले गए पाकिस्तान, कितने 90 members, तब ही तो 299 membership होगया, कनस्टुमेट एसम्बली का 389 members है, 90 persons चले गए, पाकिस्तान जिस वजा से कनस्टुमेट एसम्बली की membership गिर गई और यही हैं वो असल members, असल में members, जिन्होंने Indian का नस्टुमेट को बनाया, ओके, पाकिस्तान कब वो चले आद ही चले गए पाकिस्तान, ओके, और यह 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 कब बने थे, यह 389 मेंबर्स, 1946 में, 1947 अगस्त के बाद इतने मेंबर्शिप होगे, ठीक है सर, ठीक है, समझ आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आप समझो इस बात को, जो इतने मेंबर, अब सवाल अगर आए को, और जिनल मेंबर्शिप आप कैबने, कानश्वाट असमबली, आप यह लिखोगे, अगर सवाल आए, इंडियन इंडिपेंडेंट्स एक्ट के बाद, मेंबर्शिप रिडूस हुआ, कितना कानश्वाट असमबली, अगर सवाल आए, यह इंडियन कानश्वाट असमबल के members ने बनाया, तो इतनों ने बनाया, ठीक है, originally कितने थे, इतने थे, समझ आ गया आपको, कितने पाकिस्तान चले गए, 90 चले गए, ओके डियर, ये जो 389 members है न, ये दो जगाओं से लाए गए, जब यहाँ पे Britishers राज कर रहे थे, तो दो तरह के provinces थे, एक थे, राजा महराजाओं के states, प्रिंसली provinces, प्रिंसली states, दूसरे थे, ब्रिट्श इंडिया, जहाँ पे, ब्रिट्श डिरेक्ट रूल कर रहा था, ठी महराजाओं के states, कोई नीचे कमेट करो, कि ये जो प्रिंसली states थे, इनके उपर राजा महराजा होता था, क्या ब्रिट्श का राजा Manuel waking there, थे, ब्रिट्श का राजा किन्ट्रोल Prins agencies थे होता था, एंडिरेक्ट करो, और नीचे कमेट करो, देखना चाहता हूं में क्या जवा चीफ कमिशनर प्रोवेंस से, चार कहां से आए, चीफ कमिशनर प्रोवेंस से, कितने गवर्नर प्रोवेंस से हैं, 11 आपके सामने ये, पढ़ लीजे खुदी, पढ़ने की कोई जुरत नहीं, पढ़ना तो आता होगा आपको, देख लीजे, जूम भी मैंने किया, कोई कर रहा था directly, वहाँ पे गवर्नर प्रोवेंस से, 11 और 4 चीफ कमिशनर प्रोवेंस एक फरक क्या है, जैसे कि आज सिटेट्स और यू टीज है न, वैसे ही ये भी थे, यह आप आज के स्टेट्स मान लीजे, यह आप यू टीज मान लीजे, यहाँ पे इनकी एसंबली होती थी, population ज्यादा होती थी, governor provinces में, यहाँ पे assembly नहीं होती थी, और population कम होती थी, ठीक है ना, जैसे आज UT, डिरेक्टर कंट्रोल सेंटर के अंदर, okay, मकसद की बाद कि यहाँ पे कम powers थे, यहाँ पे ज्यादा powers थे, इनको बहुत powers थे, states की तरह, इनको कम powers थे, यूटी इस की तरह, okay, अब जान ये इस बात को, कि जो यह 296 members है, टोटल वाले, यह और यह मिला के, British India वाले, इन में election हो गया, direct, indirect, sorry, indirect election, cabinet mission plan ने बोला, इनका होगा indirect election, और जो 93 आएंगे, राजा, महराजा सिटेट से, उनका election ही नहीं होगा, राजा, महराजा खुद ही decide करेगा, मेरे राज्य से यह जाएगा, मेरे राज्य से वो जाएगा, उसको बोलते हैं, nomination, तो 93 princely states के लिए, election का procedure नहीं था, nomination का था, लेकिन, राजा, महराजा उनने, यह 93 states फिल ही नहीं किये, उनने बोला, भाई हमको क्या करना conundation assembly से, हमको नहीं बनाना conundation, हम खुश है, अरे खुश तो होंगे, मजे ले रहे थे, राजा महराजा, अब, समझना आपको यह है, कि जो यह provinces हैं, जिन में indirect election हुआ, अब यह indirect election क्या होता है, जहाँ पे लोग वोट नहीं डालेंगे, जहाँ पे वोट डालेंगे, कौन? सुपेशल परसंस, MLA's, MP's, ठीक है न, legislative members, या कोई खास बंदा, ओके, अब यहाँ पे भी किसी-किसी खास बंदे नहीं वोट डाला, इन्टू 96 मेंबर्स को चुनने के लिए, ताकि यह जाए कानश्वाट असम्बली में, इस इंडिरेक्ट एलेक्शन में, किसने वो डाला, उनको बोलते हैं, प्रवेंसेज, हर एक प्रवेंस में, लेजिसलेटिव प्रवेंस होती थी, प्रवेंसेजलेटिव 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 प्रवेंसेज उसी से election होगा, लेकिन उससे पहले ये जानो. देखो भाई, जितने भी select करने थे provinces में, हर एक province में, हर एक province में, याद रखना. हर एक province में, seats इस तरह से decide होते थे, कि वो distribute हो जाए, six में, muslims में, और general में, general में, muslims में, और six में. सीट्स का distribution होना चाहिए, population के हिसाब से. For example, अगर हम मान लेते हैं, ये कोई province है, एक province इन में से बंबई, ये बंबई है, ठीक है, बंबई province है. बंबई province में से चार मिलियन लोग है, चार मिलियन, आपको पता है, one to a million rule, मतलब यहां से चार लोग आएंगे. दो million है general, general में Hindus आते थे और बाकी religions आते थे, एक million है Sikh और एक million है Muslims, आपको पता है, एक million में से एक जाएगा, तो एक ही आएगा. एक million Sikhs में से एक member जाना है उसको, और दो general population, दो million general population में से दो बंदे जाएंगे. ठीक है, समझ में आगए, population के हिसाब से seats distribute हो गए, six Muslims general, okay, done, लेकिन, इस बात को समझो, इस एक बंदे को चुनेंगे, इस province के six, बास six को चुनेंगे, और कोई नहीं वोट डालेगा. इस province के अंदर जितने भी Muslims है, वो इस एक Muslim को चुनेंगे, और कोई नहीं चुनेंगा, और कोई दूसरी community नहीं चुनेंगे. जो दो लोग है general के, उनको सिर्फ चुनेंगे, general के लोग, Sikh और Muslim नहीं चुनेंगे. ये भी आपको याद रखना है, seats distribute हो गए इन में से, population के हिजाब से, हर province की बात है ये. और जो community वोट कर सकती है, सिर्फ अपने ही community के मेंबर को. Community can only vote या elect अपनी ही community के बंदे को. बस ये आपको समझना है. अब यहाँ तक आपको समझा और एक बात हो सकती है, आपके दिमाग में, sir, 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 मेरे दिमाग में आया ना, इसलिए. sir, कोई जगा है, मान लिए Delhi बहुत चोटा है, इसमें आदा ही million है, तो आदा बंदा जाएगा क्या, क्या, क्योंकि one to a million rule के हिसाब से, आदा million, आदा बंदा, किसको काटे वो फिर वो बेजे, देली कोर दूसरे को कंबाइन किया जाएगा, फिर अगर इसका भी आदा, इसका भी आदा, दोक दोका हो गए, एक million, इन दो मेंसे फिर एक जाएगा, ठीक है, जिसकी population एक million नहीं है, आदी million है, उसको दूसरे के साथ जहिन करके, करते थे जुगार, ठीक है, समुझ आ गया नॉमिनेशन हुआ, इन मेंबर्स की बात है, इलेक्शन है, तभी तो इस साइड लिखा, यह बात खत्म हो गई, इनका नॉमिनेशन होना था, कावनिनेशन प्लैन के हिसाब से, इन्होंने सीट को फिल नहीं किया, बात खत्म, जो यह election वाले हैं, indirect election वाले, इन में भी election और अब जब election होगा, सिंगल ट्रांस्परेबल वोट के हिसाब से होगा, वो क्या होता है, सिंगल ट्रांस्परेबल वोट यह होता है, कि उसके लिए एक एक्वेशन होती है, सबसे पहले एक्वेशन को जानो, सिंगल ट्रांस्परेबल वोट बोलता है, सबसे पहले एक्वेश होनी चाहिए क्या कोटा बराबर होना चाहिए और कोटा क्या होता है टोटल वोटस मैं ऐसे लिखूँगा यहां पर लिखाई है मैं क्यों लिखूँ जूम करूं इसको बात खातम सिंगल ट्रांस्फिर वोट क्या बोलता है कोटा आना चाहिए वो सिलेक्ट हो जाए जिस बंडे का कोटा हो गया वो जाएगा सिलेक्शन के लिए वो जाएगा वो सिलेक्शन के लिए वो जाएगा वो सिलेक्ट हो गया वो कानस्चोटा समली का मेंबर बन गया कोटा क्या है उ मैंने example, यहाँ पर मदरास example भी दे दी है, मैंने, ठीक है, मदरास, मदरास, यह indirect election है, बाई, मदरास के provincial assembly जो है ना, assembly, provincial assembly अंदर की, मदरास की, सिर्फ वोट करेंगे, तो votes कितने होए total, मदरास की provincial assembly मैंने माना, कि members है, हजार, इतने नहीं होते थे, example दे रहा हूँ, हजार members, ठीक है, सर, total votes आगया, thousand, यहाँ पर लिखा है, thousand, divided by, seats कितने हैं, आप मान लो कि 3 million है, मदरास की population, तो 3 million मैंसे, कितने जाएंगे, कितने जाएंगे, करनाश्वाट assembly के member बनने के लिए, सर, 3 जाएंगे, इसलिए लिखा मैंने, seats के बदले, यहाँ पर 3, ठीक है, समझ में आ हजार वोट, दिवड़े पर 3 seats, प्लस 1, प्लस 1, वहाँ यहाँ, 201 रिजल्ट, एक बंदे का कोटा है, 201 seats, जिसको 201 seat मिलेगी, वो सिलेक्ट होगा, करनाश्वाट assembly के लिए, अब यही हम जाएंगे, सिंगल ट्रांस्परेबल वोट का सीखना बोत इंपर्टन है, क्योंकि प देखो सर, समझ आ गया, अब सिंगल ट्रांस्परेबल वोट क्या है, जो भी यह बंदे प्रोविंचल एसंबली में हैं, और पता है यह कैसे हुए थे, खुद सिलेक्ट, खुद, खुद, मतरास के अंदर, जो यह लेजिशलेट, यह प्रोविंचल एसंबली के मेंबर थे, यह खुद खुए नहीं थे, सिलेक्ट, लोगों नहीं नहीं किये थे, यह डिरेक्ट एलेक्शन से इलेक्ट नहीं हुए थे, यह लिमिटेड फ्रेंचाइज से इलेक्ट हुए थे, लिमिटेड फ्रेंचाइज होता है, जिसके पास ज्यादा प्रोपर्टी हो, जिसका एड जो टेक्स बरता हो गौर्मेट को उसी को प्रवंशल एसम्बली का मेंबर लाया जाएगा, एसम्बली का मेंबर बनाया जाएगा, लिमिटर फ्रेंचाइज, यह गौर्मेट आफ इंडिय एक्टिक के हिसाब से बनाया गए थे, चलो हजार थे, मदरास के, वोट्स कितने हैं, हजार मान लिया सर, सीट्स कितने हैं, तीन यहां से सिलेक्ट करने मान लिया सर, उसके बाद, इलेक्शन में कितने उठे, मैंने बोला A, B, C, D, E, F, G, साथ लोग इलेक्शन में मैंने, मैंने माना कि उठे मदरास से, अब इन में से तीन ही सिलेक्ट होने हैं, कैसे होंगे, एक, एक member, assembly member के पास, एक, एक ballot paper मिलेगा उसको, sacred ballot paper, मतलब किसी दूसरे को नहीं दिखा ना, ऐसे मान लो, एक ballot paper इनको मिला, एक, एक को मिला, ये ballot paper पे, for example, इसकी अगर बात करें इस बंदे की, इसके पास ballot paper आया, उसने अपने ballot paper पे preference देनी है, तब ही single transferable vote को बोलते है, preferential voting भी, क्या preference, वो बोलेगा, A को मैं, नमर वन दूँगा, ये ही select होना चाहिए, मदरा से, for consistent assembly, फिर ये ही बंदा बोलता है, अगर ये A नहीं select हुआ, तो दूसरे नमर पे B देता हूं मैं, अगर वो नहीं तीसरे नमर पे C, अगर वो नहीं फिर G जाना चाहिए, फूर्थ फिर F जाना चाहिए, फिफ्थ नमर पे, मतलब ये बोलता है, अगर ये नहीं तो वो जाना चाहिए, दूसरी preference, थर्ड preference, ये preference देते हैं, जैसे कि ये वाले बंदे ने, इसको ballot paper मिला, उसने ये preference दे दी, example, उसने बोला पहला नमर C select होना चाहिए, अगर वो नहीं हुआ, दूसरा यहां पे है, तो A select होना चाहिए, तीसरा किसको ये है, तो D select होना चाहिए, मतलब कि ये हर बंदे को जितने बंदे उठे हैं election के लिए, बोलते हैं कि वो select होना चाहिए, वो select होना चाहिए, आदूसरे नमर पे, तीसरे नमर पे, समझ आ गया आपको, अब आपको ज वोठे थे एलेक्शन के लिए A, B, C, D, E, F, G, उन मेंसे, हजार सीट्स मेंसे, क्योंकि टोटल वोट्स हैं हजार, हजार वोट्स मेंसे, 200 वोट्स जी को मिले, G जो बंदा है 200 वोट्स मिले, 161, 40 इसी तरह सब को अपने-पने वोट्स मिले, आप मजे बताएए, कौन होए, F, G, A, B, I, अभी कोई सिलेक्ट नहीं हुआ, क्योंकि कोटा की लाइन किसी ने क्रास नहीं की, कोटा बोलता है, मैं हूँ 201 सीट, इसको 200 ही है, 201 नहीं है, इसको अगर एक मिल जाए, तो ये सिलेक्ट है, अब, सिंगल ट्रांस्परिबल वोट्स बोलता है, जब कोई स सीट्स वाले को, सबसे कम सीट्स वाला को है, 90 वाला, अब आप बोलोगे सर, सबसे कम सीट्स हमको समझ नहीं आया, याद रखना इस बात को बहुत ज़रूरी पॉइंट है, सबसे कम सीट्स, 90 सीट्स का मतलब पता है, 90 लोगों ने, 1000 मैं से, एक नंबर प्रेफरेंस, C को द 1000 मैं से, A को, A को, first preference दी है, समझाएना, oh, कि ये आपको समझ में आगा, सबसे एक first preference, 1000 लोगों मैं से, किस को मिली है, सबसे कम, first preference, सर, C को, सिर्फ 90 first preferences है, तो जब किसीने कोटा पूरा नहीं किया, C को हटाया जाता है, जो ये 90 इसके first preference है ना, वो ट रानस पर हो जाते है, फिर्स्ट प्रेफरेंस की को दे हैं, उन्होंने किसी को दूसरी प्रेफरेंस दी होगी, किसी ना किसी को दूसरी प्रेफरेंस दी होगी, हर बंदे ने दूसरी दूसरी प्रेफरेंस दी होगी, किसी ना किसी को, तो वो दूसरी प्रेफरेंस मानी जाती है और चड़ाई जात इन पर एंपे, for example, 90 लोगों में से, 40 लोग ऐसे हैं, 50 लोग ऐसे हैं, 50 लोग ऐसे हैं, जोन्होंने एप को चला जाएगा ये, इसका कोटा, जिए को दो थीन लोग ऐसे हैं जुन्होंने इसको प्रप्राइंस इतीं second प्रप्राइंस तो एक उपर चला जाएगा को ढ़ी दो तीन लोग एक ऋपर एसे लेकिन मैनने यहां पर 110 वाले को जिताया क्यूंकि सी मैं से मैंसे म क्जिमम लोगूने से second प्रेफर्स दी थी एप को, तो C के वोट्स ट्रानस्पर होगे, मैक्जिमम वाले एप को, सेकंड प्रेफर्स वाले को, इसी लिए इसको बोलते हैं, सिंगल ट्रानस्पर वोट्ट, अब आप मुझे बता, किस ने जीता, तिक इस ने जीता, ठीके समझाए ना, इसने जीता, एफने जीता, अब आपको मैं ये भी बताना चाहूँगा, बहुत important point है, इसी तरह जब ये खत्म हुआ, उसके बाद ये जो उपर वाले हिसे न वोट्स, वो किसी काम के नहीं है, वो फिर से हटाए जाएंगे, और वो फिर से देखे पर, यहां पर फिल हो गया, अगर फिर भी फिल नहीं हुआ, इसको भी नहीं है, फिल नहीं हो तो पता क्या होता है, इसी तरह सब से कम मार्कस वाला ये है, इसका हटाया जाता है, तो मान लीजे, इसके 110 लोगों ने, इसको भी 10 वोट, 50 वोट दिये थे, तो ये भी उपर जो तीन बंदे पहले सिलेक्ट हुए यह तो बाद में हो चलो यह तीन बंदे पहले सिलेक्ट हुए बस यही सिलेक्ट हुए according to single transferable voting आपको समझ में आ गया होगा single transferable vote सबसे मुश्किल है single transferable vote को समझना और आपको मैं बता हूँ last मैं total जो seats है 290 यहाँ पे देखे उपर 292 seats sorry 292 तो इनके थे 296 total 296 total seats यह 296 seats मैं से Congress ने जीते 208 seats Muslim League ने 73 seats और Baku ने जीते 15 seats और तभी तो Muslim League ने बोला कि मैं बाइकॉट करूँगा मैं मीटिंग नहीं करूँगा उन्होंने कि मीटिंग एटेंड नहीं की जो क्या आप कल पढ़ोगे मेटिंग पे क्या हुआ करनस्टिच्शूइट असंबी बानी न करनी है कब करनी है फस्ट मीटिंग होगी 9 दसंबर को कब नास्टिच्शूइटери शर्स मीटिंग होगीît और आपकव मैं बताऊ गो सीट्स तो दिश्ट्रिबूट होंगे, लेकिन ऐसा नहीं सोचना, कि Muslims का मतलब Muslim League, यहां पे Hindu's में General है, इसका मतलब Congress, ना, ना, Congress में बोत सारी Muslims है थे, ऐसा नहीं समझना, ठीक है, यहां पे overlap नहीं होना चाहिए लेकिन का, Congress में बोत सारी Muslims भी थे, उसके 208 seats, Muslim League में 73 और बाक्यू मे 15 seats थी, जीते बाक्यू ने, यह parties है, यह parties है, ओके parties है, अब ठीक है, आपको समझ में आ गया, Maximum Congress के, इसके अंदर आगे, कनश्वाट Assembly के अंदर आगे, और यही बनाते हैं फिर Constitution, आपको कल मैं सिखाऊंगा, कनश्वाट Assembly की मीटिंग, हमको क्या पढ़ना है, कनश्वाट Assembly Indian Independence Act क्या है, वो अब ही में आपको समझाऊंगा, फिर जब committees बनाएंगे, major committee, minor committee, drafting committee, वो क्या होता है, कब enact हुआ, कब enforce हुआ, क्या फरक थी, याद रखना कुछ चीजे, कुछ चीजे 1949 में, 1949, 26th November 1949 में ही, कुछ चीजे enforce हुए थे, हमेशा बताते हैं हम, कि यहाँ पे enactment date है यहाँ पे बना, enforce for 26 जनवरी को, वो सारी चीजे में आपको, और last में सबसे important, अरे, कनश्टनेट SMELE का criticism, उससे question आने के भी chances होते हैं, क्या criticism था इसका, वो भी हम देखेंगे, उमीद है कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, नीचे आप comment कीजे, क्या चीज समझ में आई, नेक्स्ट लेक्चर में मैं इंक्लूड करूंगा, ओके बाई